दोस्तो नमस्कार जैहीन वंदे मात्रम और आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में आज इत वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आधार कार्ड के जैसा एक नया कार्ड बनना स्टार्ट हो गया है जो की UDID नाम से यहाँ पर कार्ड आपका बनने वाला है और ये कार्ड जो है बस आपके आधार कार्ड के मात्रम से ही बन भी जाएगा यानि कि आपको कहीं भी जाने की कोई जरुत नहीं है आप अपने घर बैटे अपने मुबाइल के मात्रम से ही अपना UDID सर्टिफिकेट अपलाई करके बना सकते हैं और इससे गोर्मेंट जोरा बहुत सारे बेनिफिट भी ले सकते हैं तो कैसे आपको अपना UDID कार्ड अपलाई करना है अपने आधार कार्ड के मात्रम से ही आज इस वीडियो मापको कमली पर से इस्टेप बाईश्टेप बताने वाले हैं तो अगर आप भी UDID Certificate बनाना चाहते हैं UID UDID कारड बनाना चाहते हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही important होने वाली है इसलिए वीडियो को पूरा complete देखना होगा वीडियो पसंद आजाए वीडियो को like कर देज़ेगा मेरी चैनल पर नए है चैनल को subscribe कर लिज़ेगा बेन लाट भी केसन को भी on कर लिज़ेगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे तो चली वीडियो को ही start करते हैं अब सबसे पहले तो आपको अपनी mobile या laptop में कोई सा एक browser को open करना है अगर आप UD ID card बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी mobile या laptop में कोई सा एक browser को open करना है browser open करने के पास यहाँ आपको type करना है يू डिडी पस आपको इतना लिखना है। इतना लिख आपको search कर देना है। सर्च करने पास यहाँ पहला जो link देखने को मिल रहा है पस आपको क्या करन आपड़एगा। इसी वाले आपको link पे click कर देना है आप जैसे इस link पे click करेगा तो यहाँ पे UID portal आप login हो जाएगा login होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीक इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ आपको देखने को मिलेगा apply now का एक option ठीक है आपको यहाँ apply now option पे click कर देना जैसे apply now option पे click करेगा थोड़ा सापको नीचे scroll करना है अगर आप पहली बार इस portal में UD ID card बनाने जा रहे हैं तो आपको पहली वाले ही link इस वाले option पे click करना है पहले वाले option पे click करने बाद आपको थोड़ा साथ नीचे आना आपको यहाँ पे click करना है जैसे कि आपको यहाँ पे choose regional language यहाँ पे बहुत सारा language है तो कुछ जो भी आपका language है उसको आप select कर सकते है select करने के बाद यहाँ अप applicant full name जिनके नाप apply करने वाले उनका full name यहाँ आपको type करना है applicant name in Hindi आपको यहाँ पे hijindee नाम को type करना है उनका नां आपको हिंदी में लिकना है और यहाँ पे थे पिस, applicant father name तो उनके father का यहाँ पे नाम type करना है mother का भी name type करना है mother का name आप छोड़ भी सकते हैं यानी कि application तो mobile number यहाँ पे mobile number को type करना है एक email id को type करना है उनका data birth को type करना है नीचे आपको आना है category दिया हुआ है तो जो भी है जनरल hc hc obc जो भी है उसको select करना है gender आपको select करना है male female जो भी है इसको थोड़ा से नीचे आना है blood group देखने को मिल जाएगा o positive b positive जो भी है आपको यह था अपने according detail को feel करना है इसके बाद आपको डेखने मतार relation with person तो आपको select करना है ठीक है तो यहाँ पे आप उनके फादर या mother जिनका भी नाम देना चाहते हैं उसका आपको select करना है select करने बाद यहाँ पे देखने है name of guardian तो guardian आपको care attacker अगर guardian नहीं है तो care attacker है जो उनका देख रहे करते हैं उनका नाम आपको यहाँ पर type करना है contact फोटोग्रप का जो साइज है देख सकते हैं 5KB से लेके 100KB तक यहां पर हो नी चाहिए यहां पर पूरा डिटलिन बतायाएं कि उसका आपको रेड करना है और इसी तरीके ते फोटो के साइज को सेट कर लेना है अगर आप फोटो के साइज को सेट नहीं कर पा रहे है तो वीडियो में जरूर कमेंट करेंगा ताके एस उसे बना पाएं और चले वीडियो पहले से बना भी हुआ है आप जाके वीडियो को देख 292 ईचनीचर-थम्र देख और और पूर प्लोड करते हैं, तो यहां पे सीग्रेटर को अप्लोड करना है, थाम अगल लगाते हैं, तो किसी वाइड पीपर पो उनका थाम लगवा करना है, जिसकी साइज तीन के भी से लेकि तीस के भी होनी चाहिए ठीक है इसका नीचा आना है सेलेक परसनल इंकम उनका परसनल इंकम क्या है जैसे कि देख सकते हैं दस अजार पर अनम है या फिर दस अजार से यहां पर सोरी जो भी है उनका 10,000 से 1,000,000,000 है जो भी आपको उनके according select करना है उनका highest quality क्या है जैसे कि वो जीतना पढ़े लिखे है उसका आपको select करना है उसको на区y voice या फिर unemployed है वो काम करते है नहीं जो भी है उसको उनके according आपको select करना है यहाँ पर देखेंगे तो proof of identity card आपको इस पर click करना है click करने बाद यहाँ पर income tax, pen card, order ID card, रासन card, driving license, passport, आधार card, arms license, smart card issue by CSD और यहाँ पर बहुत सारा यहाँ पर option दिया हुआ है तो यहाँ पर उनको क्या करना है जो भी उनके पास document है उसको select कर लेना, जैसे का अधार card अधार card को select कर लीजिएगा जो select करिएगा वही आपको अपको अपड़ोड करना है जिसका साइज 10 के भी से 500 के भी होना चाहिए उनके अधार number को यहाँ पर type करना है आए ग्रिवाल option पर click करना है चेक बाउक पर click करना, उसके बाद यहाँ पर देखने है nature of document of address proof तो address proof में क्या देना चाहते है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो अधार card को भी select कर सकते है यहाँ पर आपको अधार card को upload कर देना है अपलोड करने पाद यहाँ पर address आपको उनका type कर देना है उनका जो भी state है तो यहाँ पर देख सकते है state है यहाँ पर आल दिया होगा जोभी state है state को select करेगा तैसिल, जो है तैसिल को select करेगा block, जो है block को select recite करेगा pain code जोब 은 mortalEd को select कर लिएगा यह हम आपको एक डेमो के तौर बता रहे हैं तो आपको इसी तरीके select करना है अब यहां पर disability type ठीक है disability type अगर इसको समझ नहीं आ रहा है तो आप यहां से translate भी कर सकते हैं तो चलिए हम इसको translate कर दिया है देख सकते हैं बताया गया विकलांगता प्रकार क्या है आपको विकला है सरवीत है लोको मोटर विकलांगत कुछ ठीक हुआ मस्तिक पक्छा घात बौधिक विकलांगता बांसिक बीमारी तो जो भी है उनको problem आपको क्या करना पड़ेगा सोरी यहां पर थोड़ा सा देखिए यहां पर चल गया है तो चलिए इसको आपको यहां पर सेलेट करना है जो भी उनको problem है उसको आपको सेलेट कर देना है अगर जो भी problem है problem कोई सेलेट करेगा ध्यान से आपको करना है ठीक है problem को सेलेट करने के बाद यहां आपको देखिए तब बिकलांगता का के कारड़ ठीक है और यहां पर बिकलांगता के कारड़ चैन करे वा क्या आप इलाज करने वाला एस्पताल अन्ने जिले में है तो एस्पतार कहां से नाम चुने पुरुष जिला, अस्पताल जो भी है, जो भी। detail आप select किये रहेंगे उसी के recording आपको यहाँ पर देखने को भी मिलेगा ठीक है इसको यहाँ आपको capture code देखने मिलेगा capture code को फिल करना है checkbox आपको click करना है और जमा करे वाल option पर click करना है या फिर अगर यह engineers में रहेगा तो आपको देखने को मिलेगा जैसे कर छले English में करके दिखा देते हैं तो एकर यही क्या करना है यहां तब को यहां पर देख सकते हैं आपको फिर से इसी पेज पे आना इसी पेज पे आने के बाद यहां आपको देखने होने था ट्रेक और अपलीकेशन का आपको इस वाला आपशन पर क्लिक करना है क्लिक करने बाद यहां पर देखें का ट्रेक और कब का जो हो है वो अप्रूब हुआ है या फिर नहीं हुआ है तो इस तरीके सब UD ID कार्ड किसी का भी बना कर बहुत सारा benefit ले सकते हैं UD ID कार्ड सब क्या क्या benefit होने वाला वो भी चलिए हम बता देते हैं यहाँ आप यहाँ आपको बता दिये हैं चलिए ठीक है यहाँ पर देखेगा UD ID कार्ड धारक कई योजनाओ का लाब उठा सकते हैं जैसे की सरकारी योजनाओ का लाब आपको मिलने वाला है ससीडी मिलने वाले विशेसा धिकार मिलने वाला है एजुकेशन लोन पर व्याज छोड मिलने वाला है रेलवे किराय में रियायत मिलने वाला है सारवजनी परिवाहन में मुप्त यात्रा आपको मिल सकते हैं देश के किसी भी हिस्से में सरकाई योजना का लाब आपको मिल सकता ही इलाज के द VDID विक्तियों के लिए एक राश्टी डेटाबेस बनाने के लिए जारी किया जाता है ये कार्ड दो तरका होता है Unidid कार्ड या अस्था Udid कार्ड बनवाने के लिए अधार का Word الإ csak्ड या कम उम्रक का कोई सबूत पासपोर्ट साज फोटो की अज़रुरत होती है यह कार्ड बनवाने के लिए नजीदी की सेवा कें दिला ब्लॉक की तहसील अस्तर पर सरकारियत बतल में अब इधन के जा सकता है ठीक है तो यहां को बेनफीट आपको देखने को मिल जागा यह इतना आपको बेन का ताकि मेरी वीडियो से पहले आप तक पहुंचे हैं